तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे असेस्मेंट वक्सीट 9 इंग्लीज क्लास 9 जो की आपको 15 नॉम्बर को प्रोवाइट की गई है ठीक है यह आपका 10 नॉम्बर का टेस्ट है 10 कोशन ओप्सन वाइज कोशन है देख लेते हैं फटाफट कोशन और साथ में उनकी आंसर क् करिवाइज हो जाएगा फटाफट तो पहला कोशन है बच्चों करा वाट मेट सेंट पीटर एंग्री तो भी ऑप्सन राट हो का दा वोमेंस सेल्फिसनेस ऑप्सन नॉम्बर भी सेकंड कोशन हाव डिड़ दा चिल्द्रेन वेरिंग फरी क्लोश लुक यहां पर डी ऑप् फिस वोमें चेंजड इंटू यहां पर हमारा कोशन नॉम्बर थर्ड में भी डी ऑप्सन राट हो जाएगा इंटू आव वोट टेकर ठीक है कोशन नॉम्बर फोर हाव वास सेंट पीटर फिलिंग वेन रिजड दा लिटल वोमेंस कोटेज तो यहां पर हमारा ए उप्सन हो जाएगा टायर्ड एंड हंगरी क्लियर है वन टू फोर आगे कोशन नॉम्बर फाइफ कोशन नॉम्बर फाइफ है हाव वास टोटो टेकन टू सहारन पूर ठीक है तो यहां पर हमारा इन आ काइनवस किट वैक सी ओप्सन राइट हो जाएगा कोशन शिक्स वट दिट टो डू विध हर राइटर्स स्कूल ब्लेजर यहां पर हमारा इन आ काइन आ कि ही तो इन टू सुल ऑबर करती है, ही तो टो घू पर काइन एड दा राइटर्स होम तो यहां पर ओल ओफ दा अबब हो जाएगा ठीक है ओल ओफ दा अबब ठीक है क्लिए रहे है एट तक अगला Q9 Change into indirect speech, he said to me you are lucky ठीक है तियां पर मारा A option right हो जाएगा Q9 Q9 CHANGE INTO indirect speech, I said to him why are you working so hard यहां पर मारा A option right हो जाएगा I asked him why he was working so hard ठीक है clear है यह आपकी assessment 9 English थी complete हुई कहीं पर doubted comment कर सकते हो तो आपकी वीडियो मित नहीं था मिंते नेक्ट वीडियो में thank you for watching this video and take care